नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम में और मैं हूँ आपके साथ गौरव राजेंद्र। जैसा कि आप जानते हैं, Ajayastromoneyguru जो कि ग्लोबल स्तर पर एस्ट्रो फाइनेंस डिजिटल एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि आपके लिए 42 कम्युनिटीज का एनालिसिस लेकर आता है। अक्टूबर माह में हुई बेमौसम बरसात से खरीफ सीजन की फसल कहीं पूरी तरह नष्ट हो गई है तो कहीं पैदावार पर बुरा असर पड़ा है। ऐसे किसान जिनकी फसल को बारिश से नुकसान हुआ है, उन्हें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से प्रतिपूर्ति मिलेगी। इसके लिए कृषि विभाग ने प्रभावित किसानों से बहत्तर घंटे के भीतर बीमा कंपनी के साथ बीज गोदाम पर शिकायत करने को कहा है। शिकायत के बाद नामित बीमा कंपनी व राजस्व कर्मी की संयुक्त टीम सर्वे कर रिपोर्ट करते हुए 50 प्रतिशत से अधिक क्षति होने पर किसानों को प्रतिपूर्ति राशि का भुगतान करेगी। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से आच्छादित किसानों को जिला प्रशासन ने अक्टूबर माह में हुई अतिवृष्टि से हुए नुकसान की प्रतिपूर्ति दिलाने की कोशिश शुरू कर दी है। डीएम राकेश कुमार मिश्र के निर्देश पर तहसील प्रशासन लगातार बरसात से मकान, जनहानि व पशुहानि समेत अन्य क्षति का आकलन कर पीड़ितों को सरकार की ओर से अनमोल सहायता दिलाने में जुटा है। इसके अतिरिक्त बरसात से अगेती धान की फसल के साथ दलहनी, तिलहनी व सब्जी की खेती को भी नुकसान हुआ है। लेकिन प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में खरीफ सीजन की सिर्फ धान फसल को ही शामिल किया गया है। ऐसे में सिर्फ धान के लिए ही किसानों को मुआवजा मिल सकेगा। धान के अतिरिक्त प्रभावित फसलों की क्षतिपूर्ति किसानों को नहीं मिलेगी। फसल नुकसान का मुआवजा दिलाने के लिए कृषि विभाग ने किसानों को बहत्तर घंटे के अंदर नामित बीमा कंपनी एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी के toll free number one eight double zero double eight nine six eight six eight देने के साथ नज़दीकी राजकीय बीज गोदाम संबंधित बैंक के साथ बीमा कंपनी पर बीमा प्रतिपूर्ति भुगतान दावा शिकायत करने को कहा है। शिकायत के बाद नामित बीमा कंपनी व राजस्व कर्मी की ओर से सर्वे करते हुए 50 प्रतिशत से अधिक ग्राम पंचायत में फसल हानि होने पर किसानों को प्रतिपूर्ति राशि भुगतान किया जाएगा। जिला कृषि अधिकारी ने बताया कि किसानों की नष्ट फसल का आकलन करने के बाद जिला प्रशासन भी बीमा कंपनी से समन्वय स्थापित कर प्रतिपूर्ति का भुगतान करवाने की व्यवस्था सुनिश्चित करेगा। बता दें कि जिला कृषि अधिकारी अखिलेश पांडे ने बताया कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत जिले के इकतीस हजार तीन सौ तिहत्तर किसानों ने बीमा कराया है। बताया जाता है कि जिले में एक लाख पंद्रह हजार दो सौ सत्तर हेक्टेयर में धान की फसल बोई गई है। प्रति हेक्टेयर अड़तीस क्विंटल पैदावार होने की संभावना थी, लेकिन शुरुआत में सूखा और बाद में बारिश होने से पैदावार प्रभावित होने का अंदेशा है।
बीमा प्रतिपूर्ति का लाभ सिर्फ धान की फसल नष्ट होने पर बहत्तर घंटे के भीतर दावा प्रस्तुत करने पर मिलेगा। किसानों को चाहिए कि वे समयावधि में दावा प्रस्तुत करें। अंतिम रूप से क्रॉप कटिंग प्रयोग के आंकड़ों के आधार पर उपज निर्धारित करते हुए नियमानुसार क्षतिपूर्ति का भुगतान बीमा कंपनी करेगी।